नेक्स्ट चैप्टर जो हम पढ़ रहे हैं बच्चों, वो पढ़ रहे हैं बॉडी मूवमेंट्स, ठीक है। अब आपको पता है कि भाई हम मूव कैसे कर पाते हैं अपने पास, क्योंकि बहुत सारी जगह जॉइंट्स होते हैं, तो वो जॉइंट्स आपको पता होने चाहिए कि कहाँ पे कैसे कैसे क्या चीज़ें होती हैं, कि बॉडी मूवमेंट कैसे होती हैं, ठीक है। अब मूवमेंट कैसे मतलब शो होता है, एक तो पूरी बॉडी मतलब एक प्लेस से दूसरी प्लेस जाए, एक सिर्फ अपने जो बॉडी पार्ट्स हैं उनकी मूवमेंट हो रही है। तो दो तरीके से आपको देखने को मिलता है कि भाई सिर्फ मैंने अपना पैर हिला दिया, अपने मतलब जो शोल्डर है या अपना हैंड है, मतलब सिर्फ वो हिलाया, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल है बॉडी पार्ट्स के। पूरी बॉडी आपको पता है कि एक जगह से दूसरी जगह हम जा रहे हैं, जिसको आप लोकोमोशन बोल देते हैं। क्या बोल देते हैं? लोकोमोशन, ठीक है। अब आप देखो अपना जो एक पूरा बॉडी का स्ट्रक्चर है, फ्रेमवर्क है, बोनी स्ट्रक्चर है, जिसको आप क्या बोल देते हैं, स्केलेटन सिस्टम बोल देते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे अगर आप फंक्शन देखें स्केलेटल सिस्टम का, स्केलेटल सिस्टम आपने देख लिया होगा वैसे तो अपना, ठीक है, वहीं पे आप, आप समझ तो गए होंगे कैसा दिखता है अपना। अब वहाँ पे क्या है कि वो प्रॉपर एक शेप देता है, पहली बात तो फंक्शन अगर कोई पूछे तो, और वहाँ पे क्या है कि जो अपने सॉफ्ट मतलब पार्ट होते हैं बॉडी के, उनको प्रोटेक्ट करता है। जैसे लंग्स हैं उनको रिब केज कर लेता है, अपना हार्ट है उसको भी रिब केज करता है, अपनी जो क्रैनियम कैविटी है मतलब स्केलेटल सिस्टम की, उस वो जो है ब्रेन को सपोर्ट करती है, उसको जो सपोर्ट प्रोवाइड कराती है, ठीक है, या उसको प्रोटेक्ट करती है, ठीक है। और बहुत सारी मतलब क्या है जॉइंट्स जो होते हैं अपने स्केलेटल सिस्टम में मूव, मूव करने में हेल्प कराते हैं। अब कई होते हैं भाई जो दो तरीके से होती है स्केलेटन, एक एंडोस्केलेटन होता है और एक एक्सोस्केलेटन होता है। तब इनसाइड the body present होती है ये बोनी स्ट्रक्चर, तो उसको एंडोस्केलेटल बोलते हैं, जैसे ह्यूमन बीइंग में है। कई जगह आउटर में ये चीज़ प्रेजेंट होती है, जैसे आपने कॉकरोच में देखा होगा, तो वो कैसी है, एक्सोस्केलेटन है। तो आपको ये पता हो कि अगर बोन्स जो हैं वो कितनी होती हैं, 206 होती हैं ह्यूमन स्केलेटन में। और अगर आप मतलब चाइल्डहुड में बात करते हैं, मतलब बचपन की, आप तब हम छोटे होते हैं, बिल्कुल छोटे, तब आप बात करो तो 300, तब हमारा बर्थ होता है, तो 300 के आसपास वहाँ पे क्या होती है, बोन्स होती हैं। तो वो फिर फ्यूजन उनका होना शुरू हो जाता है अडल्टहुड में, तो आप कैसे हो जाती है वो बोन 206, ठीक है। फिर आप बात करते हो सबसे पहले स्कल की, ठीक है। जैसे ये ऊपर वाला जैसे दिखा रखी है, जिसको आप ये खोपड़ी बोल रहे हो, जिसको आप स्कल बोलते हो, ये, ये पूरा स्केलेटल सिस्टम है। अच्छा, ये ऐसे ही चीज़ आ गई, चलो हम स्कल से बात कर रहे हैं। अब स्कल में क्या होता है बच्चों कि यहाँ पे जो बोनी पार्ट होता है हेड का, उसको आप स्कल बोल देते हो। जो पूरे मतलब एक पूरे जो बॉडी पार्ट है उसको एक होल्ड करने का काम करता है, ठीक है। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट जो पार्ट जैसे हमने बोला कि ब्रेन जो है वो अपना प्रोटेक्ट रहता है, जिसको आप क्या बोलते हो भाई, ये क्रेनियम कैविटी यहाँ पे होती है, ठीक है। चौदह बोन्स अपनी होती है, फेशियल बोन ऊपर वाले उसमें, मतलब जो क्रेनियम ये ऊपर वाली जो इसमें होती है, फेशियल टोटल चौदह बोन होती है और ये ऊपर वाली जो है आठ वो आ, मतलब बोन्स होती है, चौदह, ये चौदह लिखना, ठीक है। यहाँ पे टोटल अगर आप करोगे तो यहाँ पे बाईस बोन होती हैं बच्चों, कितनी होती हैं, ट्वेंटी टू बोन्स होती हैं। और ये फिक्स जॉइंट होते हैं जो ऊपर वाले होते हैं, इनको आप हिला नहीं सकते ना, मूव नहीं कर सकते हो, तो ये फिक्स्ड जॉइंट्स आप इनको बोलेंगे। जो आपको देखने को मिलती हैं ये तैतीस बोन यहाँ पे होती हैं, ठीक है ना। ये वर्टिब्रा आप इनको बोल देते हो, वर्टिब्रेट्स हम है ना, क्योंकि हमारे में बैकबोन है तो इनको वर्टिब्रा बोला जाता है, ये रही जो, ठीक है ना। अब ये कैसी है, ये लॉन्ग होती है, होलो स्ट्रक्चर होती है, रोड लाइक स्ट्रक्चर होती है, नेक से हिप तक जो है वो यहाँ पे ये जाती हैं, ठीक है। और अगर आप ये इसमें आप जो अपनी नर्वस सिस्टम में आपने देखा है कि तो भी प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है, ठीक है। यहाँ क्या है, ये हेड से टॉप मतलब क्या करती है, सपोर्ट। अब यहाँ पे क्या प्रोटेक्टिंग जो अपनी जो स्पाइनल कॉर्ड होती है, क्योंकि इसकी उसमें क्या होती है जिसकी हम बात कर रहे थे ब्रेन के, मतलब जो पीछे वाला अपना जो फॉर हाइंड ब्रेन है, पीछे वाले उसमें से क्या निकलती है, नीचे से जो स्पाइनल कॉर्ड है वो इसकी उसमें से जाती है। तभी तो हमने कहा कि अगर कई बार हमारी बैकबोन चली जाती है तो स्पाइनल कॉर्ड जो अपने रिफ्लेक्सेस वाला जो एरिया है वो डैमेज हो जाता है, ठीक है ना। अब यहाँ पे क्या है, मैनी बोन्स जो होती हैं, मतलब आप बता ही दिया मैंने, वर्टिब्रा होती हैं, टोटल कितनी है, थर्टी थ्री है। फिर हम बात करते हैं बच्चों रिब केज की, जहाँ पे आपको पता है ट्वेल्व पेयर होती हैं अपने पास रिब केज का, पे ट्वेल्व पेयर होती हैं। ये कैसी होती हैं, थिन होती हैं और कर्व्ड जो होती है इनकी शेप, और ये किस में प्रेजेंट होती हैं, चेस्ट कैविटी में प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। जैसे मैंने बोला ट्वेल्व पेयर में मतलब ये चीज़ प्रेजेंट होंगी। अब यहाँ पे देखो ये पीछे से तो जो आपको दिख रहा होगा कि आप अगर देख रहे हो बैकबोन की तरफ से मतलब जाती हुई जा रही हैं, और आगे जो स्टर्नम इसको बोला जाता है बच्चों, ये वाला, ठीक है, तो ये आगे की तरफ आ रही हैं, तो पीछे से और मतलब आगे दोनों तरफ ये जुड़ी हुई हैं। होलो स्ट्रक्चर होता है जिसमें अपने लंग्स हैं, हार्ट है, ये सब कुछ आपको मिलेगा, ठीक है। और फिर बात है जैसे ये वाली स्ट्रक्चर आपको दिख रही होगी, शोल्डर बोन कहाँ है अपनी, वो नहीं दिखाई इन्होंने, फोटो की। हम्म, चलो यहाँ पे दिखा रखी है शोल्डर बोन, ये देख लो। यहाँ पे क्या है, बॉडी पार्ट है, मतलब आर्म अटैच होती होती है शोल्डर से, टू शोल्डर बोन्स होती है, एक कॉलर बोन होती है और एक को क्या बोलते हो, शोल्डर ब्लेड होता है। यहाँ पे जो अपना नेक वाला रीजन होती है ना, यहाँ पे कॉलर बोन होती है। जैसे आपने देखा भी हो, जहाँ कॉलर होगी वहां हाथ लगा के देखोगे तो कॉलर बोन आपको देखने को मिलेगी। दूसरा शोल्डर ब्लेड यहाँ पे होता है, ठीक है। शोल्डर और मतलब ये इनको अटैचमेंट, ये तो आपको पता है, यहाँ पे भी जॉइंट होगा, मूव करने के लिए हेल्प करेगा। और जो शोल्डर ब्लेड होता है वो किससे अटैच होता है, बैक बोन से होता है, मसल्स के थ्रू, ठीक है। और जो मूवमेंट होती है फिर शोल्डर की, वो उसी की वजह से होगी, ठीक है। फिर आप हिप बोन की बात करते हो, जिसको पेल्विक बोन बोला जाता है, जो ये आपको दिखाई दे रही है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हो, पेल्विक बोन। अब ये किससे अटैच होती है, यहाँ पे आपको पता है लेग वाला ये जो रीजन है, इससे पेल्विक बोन मतलब अटैच है यहाँ पे, और ये प्रोटेक्ट करता है लोअर जो ऑर्गन होते हैं, मतलब अपने उनको ये प्रोटेक्ट करने का काम करते हैं। इसमें इंटेस्टाइन भी है, यूरिनरी ब्लैडर भी है, और ये सिट मतलब आप बैठने के लिए मतलब पेल्विक रीजन है वो अपना काम आता है, ठीक है ना। फिर हम बात करते हैं बच्चों जो आर्म्स और जो लेग है, इसमें तीन बोन होती हैं बच्चों। जो आर्म वाला एरिया होता है ना अपना, उसमें कितने होते हैं, तीन बोन होती हैं, ठीक है। जैसे ये ऊपर दिखा रखा है ना कार्पल वाला एरिया, हाथ अगर आप देखोगे तो ये वाली जो चीज़ है, ठीक है ना, जैसे जिनको क्या बोला गया है हमने, कार्पल बोला गया है, ये जो हम पाम वाला एरिया जिसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है ना। स्मॉल बोन्स जिनको जैसे मैंने बता ही दिया, और जो लेग होता है बच्चों, जो अपना जिसमें चार बोन होती है, ये प्रॉपरली हम एट्थ क्लास में है शायद, वहाँ पे और भी अच्छे से सारे नाम याद करेंगे। तो अभी हम यहाँ से पढ़ रहे हैं, नहीं तो फिर एट्थ पढ़ने का फिर फायदा क्या होगा, है ना। फिर जॉइंट की आप बात करो, सबसे पहले आपको बॉल और सॉकेट जॉइंट जो है वो आपको पता। अब ये देखो, इसमें क्या होता है कि जैसे आप ये लगाइए कि आप बॉल जिसको कहते हैं ना, एक बॉल टाइप में, और जहाँ पे जैसे ये चीज़ अटैच कर रखी है, बॉल टाइप में है ये चीज़, और यहाँ पे आप मतलब किसी चीज़ को फिट कर दें। एक किस्म से मैं आपको क्या बताऊं कि एक ऐसे आपने पार्ट बना रखा है और वहाँ पे एक सर्कुलर आपने जगह छोड़ रखी है और यहाँ पे एक बॉल आप यहाँ डाल रहे हैं, तो बॉल जो है वो यहाँ पे मूव कर सकती है, ठीक है।
तो हम बात कर रहे थे बच्चों किस चीज़ की, ball and the socket joint की। यहाँ पे क्या होता है कि जो जॉइंट जो आप देखते हो कि इसमें क्या होता है, एक तो राउंड शेप की स्ट्रक्चर प्रेजेंट होगी, बॉल लाइक जो होगी, और वो एक होलो स्पेस में एडजस्ट होगी, एक सॉकेट होगा, ठीक है, एक कैविटी प्रेजेंट होगी। मान लीजिए एक यहाँ पे कैविटी प्रेजेंट है, इसके अंदर जैसे एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर आप फिट कर देते हैं तो ये मूव हो सकती है यहाँ पे, ठीक है। तो और ये सारी डायरेक्शन में मूव हो सकती है। जैसे हम अपने शोल्डर की बात करते हैं ना, या हिप जॉइंट की बात करते हैं, तो वो बॉल सॉकेट जॉइंट होता है। जैसे ये चीज़ रही, यहाँ पे एक कैविटी थी, यहाँ एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट है जो कि अब मूव कर सकती है, ठीक है ना। अब जैसे आपने बहुत सारे ऐसे खिलौने में देखा होगा कि बच्चों के खिलौने में एक आपने देखा हो खरगोश या फिर ये आता है घोड़ा टाइप में, और बीच में एक बॉल लगी होती है, आप उसको दोनों तरफ से मतलब ऐसे रोटेट कर सकते हो। तो सेम बाल और सॉकेट जॉइंट में प्रेजेंट होता है। तो ये मैंने किसमें बोला, शोल्डर में और हिप जॉइंट में प्रेजेंट होता है ball and the socket joint. मतलब ऐसे होता है ना, आप याद रखो, जैसे गुड़िया होती है, होती है ना गुड़िया, तो उसके ऊपर वाले शोल्डर वाले रीजन में एक, और जो हिप वाला रीजन होता है उसमें आप क्या करते हो, उसके हाथ पैर निकाल देते हो, फिर उसमें हाथ भी जोड़ देते हो और उसको सारी तरफ रोटेट कर लेते हो, सेम पैर में भी करते हो, इधर उधर उससे सारे योगा करवा देते हो। तो वो ball and the socket joint है, वहां पे वो सारी तरफ मूवमेंट कर लेता है। फिर बात आती है बच्चों हिंज जॉइंट की। हिंज जैसे जो अपने दरवाजों में लगी होती है ना वो कड़ी सी, जिसकी वजह से आप मूव करते हो, तो उसको बोला जाता है हिंज जॉइंट, ठीक है। ये रहा जो अपने घुटने में होता है, जो अपनी नी में होता है, एल्बो में होता है, या फिर जो लोअर जा है वहां पे प्रेजेंट होता है, ठीक है। ये सिर्फ एक डायरेक्शन में मूव कर सकता है, या तो फॉरवर्ड बैकवर्ड, मतलब इन डायरेक्शन में वो जा सकता है, या तो आगे की तरफ पीछे की तरफ, क्योंकि हिंज अपना दरवाजा ऐसे ही ना आगे या पीछे की तरफ वो चला जाएगा, ठीक है। या तो आगे जाएगा या तो किसकी तरफ जाएगा, पीछे की तरफ, ऐसे वो जाता है, जिसको आप हिंज जॉइंट, नी को आप बोलते हो, एल्बो को लोअर जा में ऐसा होता है, ठीक है। फिर पवाइट मतलब जो जॉइंट होता है, ये यहाँ पे रहा पवाइटल जॉइंट। अब ये कनेक्ट क्या करता है, हेड और नेक को ये कनेक्ट करता है, जिसमें आप बेंडिंग कर सकते हो, अपने हेड को बेंड कर सकते हो, या तो फॉरवर्ड या फिर बैकवर्ड, ठीक है ना। जिसको राइट या लेफ्ट भी आप कर सकते हो, जिसको हेड या फोर आर्म जो हमारी होती है उसमें ये जॉइंट प्रेजेंट होता है। फिक्स जॉइंट मैंने बता ही दिया था कि हमारा जो खोपड़ी होती है, ठीक है ना, और अपर वाला जा होता है वो फिक्स जॉइंट है, उसको आप मूव नहीं कर सकते। फिर आपको कार्टिलेज पता होनी चाहिए बच्चों, कार्टिलेज क्या होती है कि जो जैसे अपना जो नोज के टिप है, जो ईयर का नीचे वाला लोब है, वहां पे ये प्रेजेंट होता है। बहुत सॉफ्ट भी होता है, जैसे बच्चे जैसे गिर जाते हैं बच्चों तो उनको ज्यादा मतलब ऐसे चोट नहीं लगती, ठीक है ना। हम गिर जाएं तो हमें दर्द रहेगा बहुत दिन, उनको नहीं रहता, उनको तो एक मतलब नीचे धरती पे मार दोगे वो मान जाएंगे कि हाँ हमारा दर्द जो है वो खत्म हो गया। पर हमारे ऐसा नहीं हो सकता, उनमें कार्टिलेज की अमाउंट ज्यादा रहती है, ठीक है।
आ, हमारे में फिर वो कम होना शुरू हो जाती है धीरे जैसे आप बढ़ते हो, ठीक है। और जब आप फीटस स्टेज में देखोगे तो मैक्सिमम अपना कार्टिलेज रहेगा, ठीक है। तो कार्टिलेज है, सॉफ्ट है, अच्छा खासा वैसे हार्ड होता है, ऐसी बात नहीं है। हार्ड इन द सेंस कि मैं बोल रही हूँ कि स्ट्रेंथ अच्छी खासी होती है, बिल्कुल ऐसे भी नहीं है कि बिल्कुल नहीं होती, सॉफ्ट होगा पर स्ट्रेंथ अच्छी खासी होगी वहां पे। जैसे पिन्ना में है या नोज में हो गया, और जो अपनी रिंग ऑफ कार्टिलेज जो आप अपनी ट्रैकिया में देखते हो, ऐसे बनाते हैं ना, वो रिंग ऐसे जो बनती है, तो रिंग ऑफ कार्टिलेज हो गई, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई। जो आर्म अगर आप देखो कि बेंडिंग कैसे होती है, तो है क्या बच्चों, जैसे आप अपने इसको ऐसे मूव कर रहे हो तो इसको बोलते हो आप बाइसेप्स मसल्स। ये बाइसेप्स मसल, तो ये कॉन्ट्रैक्ट होंगी, तब आपने इसको बेंड किया तो ये कॉन्ट्रैक्ट हो गई, तो नीचे वाली रिलैक्स हो गई। अगर आपने इसको खोल दिया है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा कि बाइसेप्स मसल्स जो है वो रिलैक्स हो गई और ये वाली कॉन्ट्रैक्ट हो गई, ठीक है। ऐसे काम करता रहता है रिलैक्स और कॉन्ट्रैक्ट में, तब आपकी बेंडिंग होती है आर्म्स की। फिर आप एनिमल्स की अगर मूवमेंट की बात करते हैं, जैसे आपके पास अर्थवॉर्म है तो ये कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन से ही काम करता है। जैसे कि अगर ये मूव कर रहा है तो क्या करता है कि अपने आप को एक पार्ट से तो बिल्कुल जमीन को मतलब एंकर कर लेगा, होल्ड करके रखेगा, और दूसरे पार्ट को फिर वहां पे क्या करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करने करेगा, ठीक है। फिर कॉन्ट्रैक्ट करेगा तो आगे की तरफ इसकी मसल्स जाएंगी, फिर यहाँ से छोड़ के इस तरफ से अपने आप को होल्ड करके रखेगा, फिर ये मूवमेंट चालू करना शुरू कर देगा। तो ये क्या करता है, कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होकर के अपनी मसल्स की मूवमेंट शो करता है। और इसके पास क्या होते हैं, बॉडी के नीचे ब्रिस्टल्स प्रेजेंट होते हैं जो इसको होल्ड करने का, ग्रैप करने का काम कराते हैं। फिर आपके पास स्नेल है, स्नेल क्या करती है, एक इसके पास large disc muscular foot present होते हैं अंडर द बॉडी, वो इसकी हेल्प करते हैं बच्चों मूवमेंट के लिए, ठीक है। फुट होते हैं अंदर जो बॉडी होती है उसमें नीचे की तरफ। कॉकरोच की बात करते हो तो बच्चों उसमें छह अ, मतलब उसके पैर होते हैं, सिक्स लेग्स होते हैं, पर वो उड़ भी सकता है, ये आपको पता है। सिक्स जो पे, मतलब सिक्स लेग्स होती है, मतलब आपके पास थ्री पेयर होते हैं जो उसकी चलने में हेल्प कराते हैं, दो विंग होते हैं जो उसकी उड़ने में हेल्प कराएंगे। फिर आप फिश की बात करते हो तो उसके पास क्या प्रेजेंट होते हैं, आप स्ट्रीम लाइंड उनकी बॉडी होती है बच्चों, कैसी होती है, स्ट्रीम लाइंड बॉडी होती है। देखो ये आपको दिख रहा है ना, तो ये इसकी मूव, जैसे पानी की जो मूवमेंट है वो कराते हैं। तो जिस तरफ इसकी बॉडी, मतलब अगर इधर मूव किया है तो वो पानी मतलब इधर से मूवमेंट किया तो आगे की तरफ ऐसे मूव कर रही है, स्ट्रीम लाइंड बॉडी है। तो जैसे अपनी आ, किसकी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होती है, अपना जो एरोप्लेन है वो एयर को काटते हुए वो जाती है, ठीक है। तो वो कर्व लेती है, कर्व के हिसाब से वो अपनी मूवमेंट करती है, ठीक है ना। लूप्स बनाती है अल्टरनेट, कभी इधर मूव कर दिया फिर कभी दूसरी साइड, अगर अब की बार यहाँ था तो दूसरी बार यहाँ से ऐसे मूव किया, तो लूप्स बनाती हुई चलती है। सेम आपने स्नेक को देखा होगा, स्नेक जितने ज्यादा लूप बनाएगा उतना ज्यादा वो फास्ट मूवमेंट करेगा, जितने ज्यादा लूप बनाएगा उतने ज्यादा फास्ट मतलब वो मूवमेंट करेगा, वहां भी उसकी मस्कुलर ही मतलब मूवमेंट होती है, ठीक है ना। बर्ड्स आपको पता है फ्लाई करते हैं और चलते भी हैं।
और क्या है, जैसे कई ऐसे हैं भाई जो फ्लोट भी करते हैं क्योंकि उनकी एक तो होलो और लाइट कलर की, लाइट कलर कह रहे हैं, लाइट बोन्स होती हैं, ठीक है ना, क्योंकि उनमें, क्योंकि अगर बहुत भारी होंगी तो उड़ेंगे कैसे वो, हड्डियाँ तो हैं पर उनमें होलो, अ, मतलब होलो होती हैं, वो बहुत भारी नहीं होती, जिसकी वजह से उनको हेल्प मिलती है उड़ने में, ठीक है। जैसे ये दिखा रखा है ना बच्चों, मूवमेंट ऑफ द फिश, कि एक बार यहाँ करती हैं, फिर यहाँ पे मूवमेंट करती हैं, फिर ऐसे, फिर ऐसे, जिसकी वजह से पानी को कट करने में और आगे चलने में इनको हेल्प मिलती है, ठीक है।